रोज नई नई कहानिया, रोज नई नई जूट, रोज नई फसाने की साजिस, भारत के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और अमिस्चा के इसारे पर, देश की दो सबसे बड़ी जाच एजेंसी, इडी और सीबियाई, इसका यही काम रह गया है, इसका मकसद कोई जाच करना नहीं, बलकि देश के सबसे लोगप्रिया नेता अरविंद केजरिवाल, आम आदमी पार्टी, उसको फसाना, उसको बदनाम करना, उनके साथ जुड़े हुए लोगों को जेल में डालना, उनको प्रतारित करना, यह काम रह गया है, देश की इन दोनों EDCBI की जाच एजन्सी का काम, गन पो百ट पे बयान लेना हो रही गया है, गवाहों से गन पो इनको पे बयान लेते हैं, धमकाते हैं, डराते हैं, और बयान लेने के बाद फसाते हैं, जेल में डालते हैं, सबूत कुछ नहीं तथ्य कुछ नहीं प्रमान कुछ नहीं घोटाला कुछ नहीं लेकिन धमकाना है डराना है प्रधानमंत्री मोदी जी के निर्देश पर उनकी कटपुतली बनके नाचना है यह काम ED और CBI का हो गया है और कई प्रमाढ हम पहले दे चुके हैं आज और बहुत सारी चीज़ें आपके सामने रखेंगे क्या भासा बोलते हैं लोग और इसके दो-तीन बड़े किर्दार हैं एक संजय मिश्रा है जो ED के डिरेक्टर है दूसरा वहां पर एक महिला अधिकारी है भानू प्रिया तीसरे एक CBI के अधिकारी है अन्मोल सचान आप कल्पना करेंगे आप सोच सकते हैं कितना बड़ा आपराधिक कृत्तिय अधिकारी कर रहें कितना बड़ा अपराध अपने ड्यूटी के साथ मैं इन सभी अधिकारियों से कहना चाहता हूँ नरेंद्र मोदी जी तो 75 साल के बाद सन्यास ले लेंगे लेकिन आपको तो आगे भी नौकरी करना है नयाय कीजिए इमांदारी से अपनी ड्यूटी का पालन कीजिए ये डराना धमकाना ये गन पॉइंट पे बयान लेना ये कान फारना ये कहना कि तुम्हारी बेटी कॉलेज कैसे जाएगी देख लेंगे ये सब बंद कीजिए किसी के बाप को बुला के बैठा के धमकाया जा रहा है किसी की पत्नी को बुला के बैठा के धमकाया जा रहा है किसी की मा को बुला के धमकाया जा रहा है मा, बाप, पत्नी को पहले अपने साथ एक कमरे में बंद करके रखते हैं उसके बाद जाके जेल में कहते हैं कि वो सब हमारे कबजे में हैं बयान दे नहीं तो ये कर देंगे वो कर देंगे और इन तीनों अधिकारियों को इन्वर्टेट कामा में बताना चाहता हूँ ध्यान से सुन लिजेए इस प्रेस कॉन्फरेंस के माध्यम से बहुत ध्यान से सुन लिजे कि अब आपके द्वारा लिखे गए बयान और जिस बयान पर जवरन आप हस्ताक्षर कराने के लिए प्रयास कर रही थी उसका साक्ष हमारे पास आ गया है और समय रहने पर उसको उजावर करेंगे बहुत सारे साक्ष है आप लोगों के हम लोगों के पास आ चुके कि किस तरीके से आप ये पूरी जाच कर रहे हैं किस तरीके से पूरा ये सड़ेंत रच रहे हैं पूरा खेल कर रहे है उसके पूरे साक्ष हमारे पास आ चुके है क्या सुर्वात की जाज की इनों ने और इस पूरे मामले में एडी में आईयो तो है जोगिंदर सिंग लेकिन उनकी कुछ शल्ती नहीं वो कुछ नहीं कर सकते अपनी मर्जी से संजय मिस्रा के इसारे पर भानुप्रिया जो एक महिला अधिकारी है उसको निर्देश दिया जाता है ऐसे प्रतारित करो ऐसे मारो ऐसे धमकाओ ऐसे गालिया दो ऐसे अपमानित करो और बयान लिखके जाती है बयान लिखके बोलती है इस पे साइन कर ये लिखके दे रही हो इस पे साइन कर ये बासा होती है उस अधिकारी को और ऐसे तमाम साक्षे और प्रमार्ण हम लोग के पास आ चुके हैं जो कोड के सामने हम लोग रखेंगे पहले क्या आरोप लगाया केले के साथ सो करोन का सराब घोटाला हुआ है फिर क्या बोले बोले बीस से तीस करोन का साक्ष मिल गया है आठ महीने तक जाँच चली आठ महीने तक सैक्णों अधिकारी कई राज्यों में च्छापे मारी गिर्फतारी प्रतारित करना गुंडागर्दी सब कुछ कर डाले सौ करोन का आरोप आठ महीने तक जाँच फिर उस सौ करोन के फिगर को Whilst के 20 से 30 करोन रुपए कर देते हैं किसाब 20 से 30 करोन का Сाक्ष मिल गया आठ महीने बाद कोट ने पूँझा वही 20-30 करोन का साक्ष कहा है तो केल के साहथ छेलाख रुपए का साख्षे- मजाध सुनिए का आप कह रह रहा है, छेलाख रुपए का प्रमार रहए आरोप है, सौ करोड का फिर आय 쉬inkिर औंब प्रमार दे रहे, शेलाख रुपए का ये इनकी जाएचिय यह इनकी नोटन की यह इनका ड्रामे बाजी अभी दो दिन पहले से क्या सुरू किया है सत्रा करोन का सबूत मिल गया आप रोज नए ड्रामे कर रहे हैं रोज नए मजाग बना रहे हैं आपकी क्याति की यह इडिया कोई जांच एंसी्हाई है या कॉमेडी से है अपने मेंट आप मुझा नहीं कि लाया उपरेंगोट़िनी साला करोन का इमदेगी GODS करके हम लोगों को तोप से उडवा दीजे इतनी नफरत क्यों रखते हो भाई कोई साच नहीं मिलना फिर दो दिन पहले से सुरू कर दी सत्रा करोन सत्रा करोन अब एक साल तक सत्रा करोन की जाज चलेगी एक साल तक सब को जेल में धंका धंका करें और यह सत्रा करून की जाज के लिए भी वही टैक्टिस डराओ धंकाओ जूटे बयान लो वही टैक्टिस कोट ने आठ महीने के बाद जब पूछा भाई सबूत तो दो आरोप लगा रहा है उस सव करून के घोटाले का कोई तो सबूत दो एक रुपए का ना घोटाला हुआ है ना एक रुपए का इनके पास कोई सबूत है यह दोनों की दोनों जाच एजंसियां नरेंद्र मोदी के इसारे पे अर्विंद केजरिवाल और आम आदमी पार्टी को बर्बात करने की पूरी कोशिस और साजिस रच रही है एक भी साक्ष इनको नहीं मिला एक प्रमाण इनको नहीं मिला अभी एक व्यक्ति के बारे में हल्ला मचाया गया किसाब उसने केजरिवाल के बारे में बयान दे दिया केजरिवाल से उसकी बात हुई केजरिवाल से उसकी मुलाकात हुई अब सोचे देश के तीन बार के चुने हुए दिली के राज्य के मुख्यमंत्री उनके बारे में जूंटा प्रचार मीडिया के मादनें से किया गया कि किसी सक्स का बैयान आ गया है किसाब ये तो केजरीवाल का नाम ले रहा है केजरीवाल से मुलाकाथ हुई है, केजरीवाल ऐसा, केजरीवाल ऐसा उसकी सच्चाय ये पता चली कि उसके पिता और उसकी पतनी को बुला कर अपने पास रख के धमका कर उससे बैन लिया गया बाद में उसी व्यक्ति ने कोर्ट में जाके कहा कि ये सारी बाते जूटी हैं हमसे जबर्दस्ती जबरन बयान लिया गया तो आठ माईने के बाद कोर्ट ने पूछा भाई कोई तो सबूत दो तो एक दूसरे का मूँ देखने लगे ED वाले CBI का, CBI वाले ED का दोनो अपने आका मोदी को याद करने लगे और कासाब कोई सबूत नहीं है तो राजे इस जोसी को और गौतम मलहुतरा को जमानत मिल जाती है उसके बाद जब इनको फटकार लगी कोट से जब चारो तरफ ठूथू होने लगी अब तो चेहरा बहुत काला हो रहा है कुछ तो कर रहा पड़ेगा परसों से 17 करोन की स्टोरी शुरू है अब ये मनोहर कहानी एक साल तक छपेगी बंद करो ये सब जाँच बंद करो ये सब ड्रामे और एडी और सीब्याई के अधिकारियों से कहना चाहता हूं भानू प्रिया जी अनमोल सचान जी संजय मिश्रा जी आप एक बड़ी नौकरी कर रहे है आई आरस की नौकरी कर रहे हैं आई-इस आई-आरस आई-पी-इस ये डेश की सब से बड़ी नौकरी होती, गरद करते हैं आपके बच्चे, आपके उपट आपका पर समाज कि कितनी बड़ी नौकरी हमारा बेटा या हमारी बेटी कर रहे हैं और आप लोग ये काम कर रहे हैं ये घिनोने करते हैं एक अर्विंद केजरिवाल और आम आदमी पार्टी को बद्धनाम करने के लिए ये सारी साजिसें ये सारी चाले अब मैं आपको अपने से संबंदित मामला बताता हूं इन्हों ने गलती जो मानी और मुझसे कहा कि साब गलती हो गई थी लिखना था राहूल सिंग लिख दिया संजे सिंग उस दिन भी मैंने कहा था कि भाई आजय का संजे हो सकता है विजय का संजे हो सकता है राहूल का संजे कैसे हो गया तो बोले निनी साब गलती हो गई और हमने न्यायाल को लिख कर दे दिया कि कल वो पत्र हमारे हाथ में लगा अभी आपको शेयर कर देंगे इन्होंने एक नहीं तीन तीन जगे चार सीट में पहली चार सीट में मेरा नाम गलती से लिखा दूसरी चार सीट में मेरा नाम गलती से लिखा तीसरी चार सीट में मेरा नाम गलती से लिखा और जब मैंने defamation का notice बेजा तब इन्होंने court में ठीक किया इसका मतलब प्रधान मंत्री और भारती जन्ता पार्टी के इसारे पर मुझे फर्जी फसाने और जेल में डालने की गहरी साजी सिंके थी अगर मैं defamation कर नोटी सिंको नहीं भेजता तो ये मुझे निश्चित रूप से जेल में भेजते हैं आप सोचिए एक member of parliament को पहली चार सीट में आप गलत नाम लिखते हैं दूसरी चार सीट में गलत लिखते हैं तीसरी चार सीट और ये खुद मान रही AD मैं नहीं कह रहा वो चिठी भी आपको दे दूँगा नियायले के सामने इन्हों ने लिखाया कि साब ये तीनों जगह हमसे गलती हो गई अरे गलती एक बार हो सकती है और आपको मालूम है AD की जो चार सीट फाइल होती हो ऐसे हवा में नहीं होती बार बार उसको पढ़ा जाता है चार बार पांच बार उसकी रीडिंग की जाती है और एक सांसत का नाम आप शामिल कर रहे हो आपको पता नहीं चल रहा है एक बार दो बार तीन बार आपने चा जो अभी का बयान जब वह बाहर आता है उसके बाद का उसमें फिर मुझे फसाने की साजिस उसकी पूरी जानकारी विस्तित रूप से आगया आपको दूँगा यह चल रहा है यह जाच है इनकी तो इसलिए मैं यह कहना चाहता हूं कि अब यह जो 17 करोण की नई मनोहर कहानिया शुरू ही हैं यह इस बात को साबित करती हैं कि ना तो ED के पास ना CBI के पास एक पैसे का एक रुपए का भी कोई भ्रस्टाचार का कोई बेईमानी का कोई घोटाले का सबूत नहीं है शराब भोटाला मन गढ़ंत फरजी और जूट का पुलिंदा है और उसके जो अधिकारी EDCBI के हैं यह भानू प्रिया यह अनमोल सचान यह संजय मिश्रा यह सारे लोग प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के इसारे पर भारती जन्ता पार्टी के इसारे पर अर्विंद केज्रिवाल और आम आदमी पार्टी को बरबात करने की साजिस का हिस्सा है और इन से जुड़े हुए सबूद अब हमारे पास है वक्त आने पर देश के सामने इसको आए हैं वो भी आपके सामने समय आने पर रखेंगे आप सब का धन्यवाद करते हुए मैं सिर्फ इतना कहना चाहूंगा कि जब भी इनकी कोई मनोहर कहानिया या जूठी कहानिया आपको मिले किर्पा करके उसको चलाने से पहले कि उस पर कोई बयान देने से पहले आप उसको जाच ले परख ले पूरा सच देख ले तब उसको सामने रखें तो मेरे ख्याल से ठीक रहेगा आपका कोई प्रस्णों पूछ सकते हैं इडी ने खुद कहा है कोट में जाके जब मैंने डिफरमेशन का नोटीस भेजा जब मैंने प्रेस कॉन्फरेंस की उसके बाद इडी ने जाके कोट में लिखके कहा है के साहब पहली बार दूसरी बार तीसरी बार तीनो चार सीट में संजे सिंग का नाम गलती धंग से लिखा गया है एक बार नहीं पहली चार सीट में गलत लिखा दुबारा भी ठीक नहीं किया दुबारा भी गलत लिखा तीसरी चार सीट आई तीसरी चार सीट में भी लिखा ये मज़ेदार बात मैं आपको बताने ही कोशिस कर रहा हूँ ये है देश की सबसे बड़ी जाच एजनसी की हकीकत तीन तीन बार चार सीट में मेरा नाम गलब लिखा गया